जे मातादी राम राम जी कैसे हो आप सभी आशा करती हूँ आप सभी स्वस्तोंगे हम भी स्वस्त हैं ये हैं हमारे पास भंगजीरा हमारे यहां भंगजीरा बोलते ही से आज बना रही हूँ मैं इसके प्रांठे आपके क्या कहते ही से बताईएगा ये जादा तर पहाड में होता है पहले हम इसे अच्छी तरह भून लेंगे जब यह भून जाएगा तब हम पीस लेंगे अब इसे पीस लेंगे हमने इसे पीस लिया है अब इसे हम डबे में रख देंगे और इसके प्रांठे बनाएंगे कभी कभी इसकी चटनी खाने का मन करता है तब भी हम चटनी बना देते हैं और ऐसे भी में इसी पीस के रख देती हूं जब कभी महमान आते हैं तो हम इसकी वेडोली भी बनाते हैं मीठी भी और नमकीन भी परांठे भी और चटने भी बनती है कुछ भी बनाओ आप यह बहुत स्वाधिश्ट होते हैं इसे मैं डब्बे में रखतोंगी और उसके बाद अखरोड पीस लोगी अब हमने अखरोड लिये हैं यह मैंने तोड़के रखे थे अब इन्हें भी पीस लोगी बंगजीरे के साथ अखरोड डालते हैं बहुत ही स्वाधिश्ट बेडोली भी बनती है और प्रांठे भी और चटने भी हलुआ भी बनता है अखरोड का अगर बनाएं मीठा हलुआ अखरोड भी पीस लिए हमने इसमें तेल होता है इसका बहुत जादा और इसलिए यह दाने दाने दार नहीं पीसा जाता बिल्कुल पारिक पीसना चाहिए इसे इसे भी हम डब्ली में बन करके रख देंगे थोड़ा ले लेंगे और उसके बार रख देंगे जब जड़त पड़ेगी तो फिर चटने या प्रांठे बनाते रहेंगे यह है भंगजीरा यह भी हम रख देंगे अब हमने लिया है अद्रक का टुकड़ा इसे कटुकस कर लेंगे उन्देनर अग में जड़ेगे। हरा धनिया भी कार देंगे दो हरी मिर्च लिए इसे भी कार देंगे इसमें ज्यादा मसाले नहीं डलते इसमें मिर्च और नमग और हरा धनिया अगर है नहीं फिर तो नमग मिर्च भी भूछत है इसमें और मसाले नहीं डलते इतना ही डलता है अद्रक और हरा धनिया में तो अपने स्वाद के लिए डाला है आप लोग ना डाल सके तो कोई बात नहीं अब मैंने इसमें अख्रोट डाल दिया है और ये डाल रही हूँ भंगजीरा अख्रोट मैंने कम डाले हैं क्यूंकि गर्मी आगे गरम भी होते हैं और भंगजीरा मैंने जादा सा डाल दिया है अब डाल रही हूँ नमक अब इसे अच्छी तरह मिला दूँगी अब इसमें तीन चार चमच पानी के डाल दूंगी थोड़ा गिला सा बन जाए क्योंकि सुका सुका रह गया था सिर्फ इसमें जो अकरोट और इसका ओल निकलता है वही था वंगजीरे का मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला ज्यादा नहीं डालना अगर ज्यादा गिला हो गया फिर हमारे परांठे से यह बहार निकल जाएगा अब यह तेयार हो गया है अब बनाएंगे हम परांठे अब इसमें हम भी लिंग कर देंगे ज्यादा नहीं डालेंगे थोड़ा इसाब से डालेंगे जो बहार ना निकले मैंने एकी ही चमच डाला है और इसको अच्छी तरह कवर कर देंगे कभी कभी इसमें से ये बहार भी निकल जाता है ऐसा होता ही परांठे में चाए आप आलू के बनाओ मूली के बनाओ चाए किसी चीज कर देंगे थोड़ा तो निकलता ही है अब इसमें हम मक्खन लगा देंगे हम तलावा नहीं खाते इसलिए एक तलावा बना देंगे और एक सिंपल बना देंगे सादा परांठा अब हो गया हमारा परांठा ते यार इसमें हमने मक्खन नहीं लगाया है हमने इसे मक्खन के साथ खाना है यह परांठा मेरा बहुत अच्छा फूल गया है अब तयार हो गये खाने के लिए थाली हमने लिया है मक्खन और मैंने अभी वीडियो भी बनाई थी गल-गल का अचार ऐसा बना हुआ है यह दो परांठे और दही आप सभी को हमारी वीडियो कैसे लगी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे जे माता दी राम राम जी अब दिखाती हुँ मैं इसकी फिलिंग कैसी है इसमें देखो कुश्पू भी बहुत अच्छी आई हुए दोनों प्रांठे में दिखाती हुए बहुत अच्छी फिलिंग की है झाया हुए